अब गाइस अगर मुझे ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है स्टूडेंट टाइप का तो मैं सिंपल क्या यूज करूंगा, स्टूडेंट। यहाँ मैंने क्लास स्टूडेंट लिया, उसका क्या करा, ऑब्जेक्ट क्रिएट कर दिया, यहाँ पे न्यू करके उसका कंस्ट्रक्टर कॉल कर लिया, राइट, स्टूडेंट टाइप का। टीचर का बनाना है, मैंने सिंपल टीचर को टीचर ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लिया और यहाँ पे क्या कर लिया, टीचर का कंस्ट्रक्टर कॉल कर लिया, राइट। तो यहाँ पे गाइस हमने ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लिए, किस टाइप के, स्टूडेंट टाइप का, एक स्टूडेंट टाइप का, एक टीचर टाइप का। अब अगर गाइस मुझे स्टूडेंट टाइप का ये बनाना है, राइट, और यहाँ पे स्टूडेंट टाइप की क्लास और स्टूडेंट टाइप का कंस्ट्रक्टर है, यहाँ पे टीचर टाइप की क्लास है और टीचर टाइप का क्या है, कंस्ट्रक्टर है। अब अगर मुझे गाइस इसमें क्या दोनों ही क्या है, ये भी पर्सन है एक टीचर, और ये जो लड़की जो स्टूडेंट है गाइस हमारी, ये भी क्या है, एक पर्सन है। तो जो अभी तक गाइस क्या इनहेरिट कर रहे थे हम, मतलब स्टूडेंट को स्टूडेंट टाइप की क्लास में हम इनहेरिट कर रहे थे, राइट, मतलब यूज कर रहे थे। अब मैं इन दोनों को जो क्या है हमारी दोनों किस क्लास की गाइस, इस चीज पे बहुत ध्यान देना आप कि जो हमारा स्टूडेंट था वो अभी तक किस क्लास का था, स्टूडेंट टाइप का था, लेकिन ये कौन सी एक सब क्लास है किसकी, पर्सन क्लास की, क्योंकि दोनों इनहेरिट कहाँ से कर रहे हैं प्रॉपर्टीज, पर्सन से कर रहे हैं, राइट। तो अगर मैंने हमारी जो स्टूडेंट वाली क्लास है उसे इनहेरिट कर लिया गाइस, उसमें एक्सटेंड कर लिया क्या, पर्सन। तो गाइस मैं यहाँ पे बेसिकली क्या यूज कर सकता हूँ, पर्सन। तो मैंने स्टूडेंट को किस टाइप का ले लिया, पर्सन टाइप का, और जबकि कंस्ट्रक्टर किसका है हमारा, स्टूडेंट का। तो यहाँ पे बेसिकली गाइस क्या बेनिफिट हुआ मुझे, और टीचर को भी मैंने यही करा कि मैंने पर्सन टाइप का क्या डिफाइन कर दिया, जो हमारी सब क्लास थी, क्योंकि गाइस दोनों ही हमारी जो क्लास है स्टूडेंट वाली और टीचर वाली, वो किसकी सब क्लासेस हैं, पर्सन की। तो मैंने पर्सन के थ्रू, अब गाइस आप देखो पर्सन हमारी एक ऑब्जेक्ट था, राइट, उस ऑब्जेक्ट से मैंने दो नए ऑब्जेक्ट क्रिएट करे, उस उस क्लास के दो ऑब्जेक्ट क्रिएट करे, और दोनों की जो डेफिनेशन है वो क्या है, डिफरेंट है। यहाँ पे हमारा क्या आता है गाइस, Polymorphism, क्योंकि जो पर्सन था गाइस उसकी क्या एक वैल्यू फिक्स थी क्लास की। जब मैंने उसका एक, एक तो ऑब्जेक्ट क्रिएट करा स्टूडेंट टाइप का, एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करा टीचर टाइप का। अब गाइस स्टूडेंट टाइप का जो मैंने ऑब्जेक्ट क्रिएट करा है उसकी वैल्यू कहाँ आएंगी, कंस्ट्रक्टर, जो उसके डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर हमने डिफाइन करा है, राइट, उसके अंदर कौन सी वैल्यू होंगी गाइस, स्टूडेंट की। और जो हमारा टीचर है उसमें किसकी होंगी, टीचर की। तो गाइस सेम क्लास बट उसके जो ऑब्जेक्ट क्रिएट करा हमने वो क्या है, डिफरेंट फॉर्म्स हैं। डिफरेंट फॉर्म्स मतलब इस एक ऑब्जेक्ट इसकी डिफरेंट प्रॉपर्टीज हैं, डिफरेंट मेथड्स होंगे, और एक ऑब्जेक्ट के डिफरेंट मेथड होंगे और डिफरेंट फील्ड्स होंगे। तो यहाँ पे बेसिकली गाइस क्या हुआ, जो क्लास डिफाइन करते हैं तो जरूरी नहीं है वो कंस्ट्रक्टर से सेम हो गाइस। हम Polymorphism ऐसे ऐसे एक्सेस कर सकते हैं। और बेसिकली ये चीज यूज क्यों करते हैं गाइस, क्योंकि अगर जैसे Inheritance करा गाइस हमने, Inheritance में हमें इनहेरिट करनी पड़ती है प्रॉपर्टीज। अब गाइस मुझे किसी एक पर्टिकुलर क्या ऑब्जेक्ट की वैल्यूज रखनी सेम है बट उसे चेंज भी करना है, उसकी फॉर्म्स डिफरेंट करनी है। तो उसमें हम Polymorphism यूज करते हैं कि पर्सन की हमने एक फील्ड बना दी और फिर उसको क्या कर लिया हमने, चेंज कर लिया अपने हिसाब से। अब गाइस जब हमने स्टूडेंट का यहाँ पे ऑब्जेक्ट बनाया तो हमारी जो पर्सन में क्या फील्ड्स हमारी गिवन थी, एक नेम था, एक ईमेल थी। तो गाइस उसे हम स्टूडेंट में भी यूज कर सकते हैं और टीचर में भी यूज कर सकते हैं। तो इससे हमारी क्या बची, स्पेस बची और हमारी जो फंक्शनैलिटी है वो क्या हुई गाइस, बेटर हुई। अब गाइस जैसे जैसे हम इसमें आगे चलेंगे इसके सिनेरियो और देखेंगे कि कैसे अप्लाई होता है और कैसे हम इसे कोडिंग में यूज करेंगे अपने। बट एक सिनेरियो देख लेते हैं पहले थोड़ा सा आपके थोड़ी एग्जाम्पल के लिए गाइस। तो आप ये सोचो गाइस, एक हमने गेम बना रहे हैं राइट, तो उसमें एक हमारा बैग आइटम है, तो उसमें बैग में एक हमारी लिमिट है कि हमें क्या आइटम स्टोर करना है इसमें अलग-अलग तरीके, क्रॉसबो, कॉइन्स, कीज, राइट। लेकिन इसकी बैग की क्या है, एक लिमिट है, क्या वेट की लिमिट है कि 20 केजी से इसमें ज़्यादा ऊपर के आइटम हम नहीं कैरी कर सकते। उसके लिए हम क्या बनाएंगे, अलग-अलग क्लासेस बना लेंगे और जो हमारे आइटम होंगे राइट, एक तो हो गया हमारा बैग गाइस जो हमारी सारी चीज़ें कैरी करेगा गेम में, और जो हमारी क्या है अलग-अलग वैल्यूज़ हैं, जो आइटम है हमारे उनकी क्या वैल्यू है और एक वेट होगा, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया हमारे बैग की क्या लिमिट है 20 केजी की, उससे ऊपर की जो वो चीज़ें कैरी नहीं कर सकता। तो हमारा क्रॉसबो है उसकी क्या फील्ड्स होंगी, एक तो पावर होगी, एक वेट है, ठीक है, इसमें कोई कोड होगा और वेट होगा। रेयर आइटम की क्या फील्ड है हमारी, वैल्यू है और वेट है, और कॉइन्स का क्या अमाउंट है और वेट है। तो गाइज हमारे इंडिविजुअल हर आइटम की क्या है फील्ड चेंज है। अब गाइज बेसिकली हम क्या कर रहे हैं, अब गाइज अगर मैं हर आइटम का एक बार में चेक करूं कि यार इसका वेट इतना है इसे बैग में, तो गाइज वो हो जाएगा बहुत टीडियस वर्क। तो हमने क्या करा, एक आइटम की क्या बना ली, एक क्लास बना ली, जिसमें क्योंकि वेट हमारा किसमें क्या था, कॉमन फील्ड थी इस सारे आइटम में, तो मैंने उस आइटम में क्या दे दिया, इंटीजर टाइप का वेट ऑलरेडी डिफाइन कर दिया। और जो हमारे कॉइन्स, रेयर आइटम की और क्रॉसबो थे उसमें बेसिकली क्या कर रहे हैं हम, इनहेरिट कर लेंगे। क्या इनहेरिट कर लेंगे, आइटम क्लास। तो उससे हमें बेनिफिट क्या होगा इस जो फील्ड हमें बार बार लिखनी पड़ रही थी अब वो हमें बार बार लिखनी नहीं पड़ेगी। सिंपल हम क्या कर सकते हैं, उसे इनहेरिट कर सकते हैं। मतलब कॉइन में सिंपल जैसी मैंने एक्सटेंड आइटम करूंगा तो बेसिकली जो हमारी वेट वाली फील्ड है राइट, वो किस में आ जाएगी, कॉइन में आ जाएगी बिना लिखे। तो एक हमारी क्या है मेन क्लास है गाइस, यहाँ में बैग, जो हमारा मेन बैग है जिसमें सारी हम आइटम कैरी करने हैं। तो इसमें हमारा बेनिफिट क्या हो रहा है गाइस, मैंने क्या करा, एक इंटीजर लिया करंट वेट राइट, और मैंने उसमें एक मेथड क्रिएट कर लिया बुलियन टाइप का, जो क्या कर रहा है, ये क्या ले रहा है गाइस, इनपुट ले रहा है किस टाइप का, आइटम टाइप का। यहाँ पे ये क्या है, आइटम टाइप का गाइस। आइटम का कौन से टाइप का था गाइस, जिसमें हमारे अभी सारे वेट था, इंटीजर टाइप का वेट लिया था। तो गाइस इसमें हमें बेनिफिट क्या हुआ, मैंने यहाँ पे पहले चेक कर लिया एक मेथड क्रिएट करके कैन ऐड आइटम, मतलब क्या आइटम, आइटम हमारी किस टाइप क्या है, कौन सी क्लास है गाइस, आइटम राइट। और इसमें मैंने इनपुट ले लिया आइटम। I know थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा है कि मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। बेसिकली गाइस मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे हमने बुलियन टाइप का मेथड लिया है राइट। तो यहाँ पे हम, क्योंकि गाइस मैंने आपको ये बताया बैग की लिमिट है 20 केजी। अब गाइस हमें वेट से ही तो अगेंस्ट में चेक करेंगे कि कौन सा आइटम तब तक हम ऐड कर सकते हैं जब तक उसका वेट एक्सीड ना हो। अगर वेट एक्सीड हो रहा है तो आइटम ऐड नहीं होगा। तो गाइज मैंने यहाँ पे जो आइटम की हमारी प्रॉपर्टीज थी जिसमें क्या था, वेट था, उसको मैंने डायरेक्टली, क्योंकि ये बैग किसको इनहेरिट कर रहा है, आइटम को, हमें बेनिफिट क्या हुआ, मैंने आइटम क्लास का यहाँ पे क्या ले लिया, वेरिएबल इनपुट ले लिया। तो उससे गाइज मैं उसके आइटम को डायरेक्टली एक्सेस कर सकता हूँ, कौन सी क्लास के, आइटम वाले क्लास के। तो यहाँ पे क्या बेनिफिट हुआ गाइज, मैंने एक इफ कंडीशन लगा दी यहाँ पे, जिसमें मैं क्या कह रहा हूँ, करंट आइटम में किसका वेट आ जाए, आइटम डॉट वेट। अगर वो क्या हो, बड़ा हो ट्वेंटी के जी से, तो क्या रिटर्न हो जाए, फॉल्स। अगर नहीं हो तो क्या आ जाए, ट्रू। तो मतलब ट्रू आ जाएगा तो आइटम ऐड कर सकते हैं गाइज, और फॉल्स हो जाएगा तो आइटम ऐड नहीं कर सकते क्योंकि वेट क्या है, ज्यादा है। अब गाइज हमें यहाँ पे बेनिफिट क्या हुआ, मैंने यहाँ पे जो हमारी क्लास थी क्या आइटम, मैंने उसका जो हमारा वेरिएबल क्या थी, फील्ड थी वेट, मैंने डायरेक्टली उसको एक्सेस कर लिया। तो यहाँ पे इनहेरिट करने से क्या बेनिफिट हुआ कि मैं उसकी फील्ड एक्सेस कर सकता हूँ डायरेक्टली उसके क्लास नेम के इनपुट लेके गाइस। क्लास टाइप का मैंने आइटम किस टाइप का लिया, input item, sorry input parameter guys किस टाइप का है, आइटम क्लास का। तो उससे हमें बेनिफिट क्या हुआ, जो हमारी आइटम क्लास थी उसका जो फील्ड थी वेट, मैं उसे डायरेक्टली एक्सेस कर सकता हूँ किसी दूसरी क्लास के मेथड में। होपफुली गाइस आपके समझ में आ गया हो कि क्या करा है हमने, एक दूसरी क्लास थी आइटम, उसका यहाँ पे हमने इनपुट वेरिएबल लिया और उस इनपुट वेरिएबल के थ्रू मैं किसको एक्सेस कर सकता हूँ, वेट को। इसमें आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं, मैंने आपको बताया था क्लास क्या होती है, एक डेटा टाइप ही होता है, राइट। जैसे डेटा टाइप अगर मैं यहाँ पे इंटीजर टाइप का आइटम ले लेता तो वो क्या होती है, इंटीजर से बिलोंग करता, राइट। अब गाइस क्योंकि हमने ऑलरेडी एक आइटम क्लास बना रखी है, उसमें एक हमने ऑलरेडी इंटीजर आइटम दे रखा है, तो मैंने सिंपल क्या कर लिया है, उस आइटम जो हमारी फील्ड थी उसको एक्सेस कर लिया किसके थ्रू, वेट के थ्रू। क्योंकि गाइस हमारी आइटम वाली क्लास में एक ऑलरेडी इंटीजर वेट क्या था, डिफाइंड था। सिंपल मैंने उस वेट को यहाँ पे यूज कर लिया है। होपफुली गाइस आपको इसमें कंफ्यूजन ना हुआ हो। ये जो बैग वाली क्लास में इसमें हमने यूज कर लिया और इसका बेनिफिट हमारे पास क्या है इस चीज का, इनहेरिट करके ऐसे आइटम कॉल कर आउट करने का। अब जैसे गाइस हमारा जो मेन मेथड है, राइट, जो मेन मेथड है उसमें मुझे अब क्रॉसबो ऐड करना है जैसे, तो मैंने सिंपल क्या, मेरी एक क्रॉसबो की क्लास थी, मैंने उसका क्या क्रिएट कर लिया, ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लिया, राइट। तो जब मैंने गाइस मैंने यहाँ पे कंडीशन चेक कर ली, इफ बैग, बैग कौन सी थी, एक हमारी क्लास थी जो गाइस क्या थी, जिसकी एक लिमिट थी ट्वेंटी के जी, राइट। और मैंने यहाँ पे मेथड कॉल कर लिया कैन ऐड आइटम, उसमें मैंने क्या दे दिया, क्रॉसबो। अगर आपको गाइस पीछे याद हो मैंने क्या दो एग्जांपल दिए थे, आइटम क्लास को यहाँ पे इनपुट ले रहा है, तो ये इनपुट क्या लेगा गाइस, आइटम क्रॉसबो इनपुट ले रहा है। और मैंने चेक कर लिया अगर इसकी वैल्यू गाइस ट्वेंटी के जी से कम है तो दूसरा मेथड हमारा रन हो जाए, वो क्या है, बैग डॉट ऐड आइटम, और ऐड आइटम में क्या हो जाए, क्रॉसबो। बेसिकली गाइस अगर हमारे, हमने पहले चेक करा है यहाँ पे इफ कंडीशन में कैन आइटम बोरो, यहाँ पे हमारी आइटम क्लास थी, हम उसकी वैल्यू क्या यूज कर रहे हैं। और यहाँ पे बैग डॉट ऐड आइटम ये कौन सी है, एक दूसरा मेथड है गाइस जिसका काम क्या है, आइटम ऐड करना। कब, जब अगर ये चेक कर ले कि हाँ बैग में अभी जगह है। और इस चीज में गाइस हमें बेनिफिट कब होता है, जैसे अगर हमें एक मैप और ऐड करना है, राइट, तो गाइस उसके लिए मुझे अलग से कोई क्लास नहीं लिखनी पड़ेगी। सिंपल मैं एक मैप की, अब गाइस क्योंकि ऐसा होता है अब जब आप कोई चीज़ इंप्रूव करते हो, राइट, हो सकता है आपका कोई कोलीग आए, आपका कोड फर्दर जाए, राइट, अब उसमें कोई और चीज़ें भी ऐड होनी हो, तो इस चीज़ से हमारे इनहेरिट करने से, अलग-अलग फॉर्मेट रखने से क्या आसानी होती है। अब किसी ने बाद में मैप ऐड करा तो वो सिंपल क्या कर सकता है, एक मैप की क्लास बनाएगा, उसका ऑब्जेक्ट क्रिएट करा और सीधा ऐड आइटम कर सकता है वो, और वही वाले मेथड यूज़ कर सकता है जो हमने पीछे यूज़ करे थे। कौन सा, कैन ऐड आइटम मेथड जो हमारा क्या था, बुलियन टाइप का था, और या फिर अगर ये वैल्यू सही होती है तो वो सिंपल क्या कर देगा, ऐड आइटम कर देगा मेथड यूज करके। तो ये हमारे क्या है गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स होते हैं जिसको क्या हमारे बहुत काम आते हैं गाइस। इससे हमारा कोड ज़्यादा एफिशिएंट रन होता है और इसमें हमें प्रॉब्लम नहीं आती। अगर जैसे फर्दर गाइस हमें कोई चेंजेस करने होते हैं अपने कोड में, तो ऐसे चलने में गाइस हमें प्रॉब्लम नहीं आती है, मतलब पूरा हमें चेंज नहीं करना पड़ता है गाइस कोड में।